हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छे से चल रही होगी। आज मैं चर्चा करूंगा दक्ष की Paper 1 की जो किताब आती है computer anudeshak की, उसके बारे में। और यहाँ पे लिखा गया है कि ये 100% सिलेबस पे आधारित है, सरल भाषा शैली के साथ। ठीक है, तो चलिए उससे पहले मैं एक चीज़ बता दूं कि मैंने एक टेलीग्राम चैनल बना रखा है ऑलरेडी। आप इस टेलीग्राम चैनल से मेरी वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त कर सकते हैं। कई बार यूट्यूब पे नोटिफिकेशन नहीं आता है तो आप यहाँ टेलीग्राम चैनल से नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। और इसके अलावा मैं टेलीग्राम पे अपने नोट्स भी अपलोड करूँगा जैसे जैसे कंप्लीट होते जाएंगे। डीबीएमएस का ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है तो डीबीएमएस के नोट्स मैं प्रोवाइड कर दूंगा जो भी मेरे होंगे। उसके बाद जो भी, अ, जैसे पैडागॉजी से रिलेटेड मैं बना रहा हूँ अभी, अभी टाइम लगेगा उसमें, जैसे वो बन जाते हैं मैं वो भी शेयर कर दूंगा। तो आप प्लीज़ इस टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। इस टेलीग्राम को ज्वाइन करने से आपको काफ़ी फ़ायदे होंगे, आपको फ्री में काफ़ी चीज़ें मैं प्रोवाइड करा दूंगा। और इसके साथ ही एक और चीज़ है, बच्चे बार बार पूछ रहे हैं कि, अ, जो अदर बुक्स है मैं उनका रिव्यू क्यों नहीं कर रहा। तो कई बच्चे पूछते हैं टी एन शर्मा का रिव्यू करो, कई बोलते हैं सिखवाल का करो। तो दोस्तों आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके देखिए, मैंने सारी मेजर बुक्स का रिव्यू ऑलरेडी कर दिया है। तो प्लेलिस्ट में कैसे जाएंगे आप? आप मेरे चैनल पे जाइए, वहाँ पे प्लेलिस्ट सर्च करो, प्लेलिस्ट में आपको दिखेगा rajasthan computer teacher examination, ये मेरी प्लेलिस्ट दिखेगी। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप इस तरह एक इस तरह का आपके पास एक पेज खुल जाएगा। उसमें क्या दिखेगा आपको, जितने भी मेरे वीडियोस हैं, जैसे ये मैंने फर्स्ट वीडियो डाली थी छः महीने पहले rajasthan computer teacher vacancy से रिलेटेड, और मेरी लेटेस्ट वीडियो है आपकी कोचिंग ले या नहीं, ठीक है, कोचिंग आपको करनी चाहिए नहीं, ये भी मैंने यहाँ पे डाल रखी है। और फ्लीकी, पाठशाला, डिफरेंट डिफरेंट कोचिंग्स का आपको रिव्यू भी दिया है करके। इसके अलावा मैंने जितने भी इंपॉर्टेंट गाइड्स थी, चाहे सिखवाल हो, दक्ष हो, टी एन शर्मा हो, या मैंने रुक्मिणी प्रकाशन की जो, अ, एम सी क्यू बुक आती है वो हो, आपकी, अ, लक्ष्य राजस्थान जो जीके की आती है, प्रैक्टिस बुक हो, सिखवाल की 11,111 प्रश्नों वाली बुक हो, सारी बुक्स का रिव्यू ऑलरेडी करके दे दिया है। तो आप प्लीज़ इस प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लिया करो, ठीक है। इस प्लेलिस्ट में जाके आप चेक कर लो, आपको सारा मटेरियल एक साथ दिख जाएगा, सारी वीडियोज़ एक साथ दिख जाएंगी। अब हम आते हैं सीधा बुक पे। तो सबसे पहले बता दूं, ये बुक उन बच्चों के लिए जिनको प्रैक्टिस ज़्यादा करनी है। इसमें थ्योरी इतनी ज़्यादा नहीं दे रखी, सिखवाल में ज़्यादा थ्योरी दे रखी है, सिखवाल में मटेरियल थोड़ा ज़्यादा है दोस्तों। इसमें एमसीक्यूज यानी प्रैक्टिस क्वेश्चन ज़्यादा है, इसमें थ्योरी कम है, प्रैक्टिस क्वेश्चन ज़्यादा है। और सिखवाल में थ्योरी क्वेश्चन बिल्कुल, अ, मतलब प्रैक्टिस क्वेश्चन बिल्कुल नाममात्र के हैं, बट थ्योरी काफ़ी ज़्यादा है। अ, तो अगर आप थ्योरी के लिए ख़रीदें तो सिखवाल ख़रीदें, और अगर आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस चाहिए तो आप, अ, दक्ष की बुक खरीद सकते हैं।
यहाँ पे आप देख लो इसकी जो क्वालिटीज़ हैं बुक की, यहाँ पे लिख रखा है ज़्यादा से ज़्यादा वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का समावेश। इन्होंने पहली लाइन ये लिखी है कि इसमें प्रैक्टिस क्वेश्चन ज़्यादा मिलेंगे आपको, और जो लास्ट ईयर पेपर्स है उनके क्वेश्चंस का कलेक्शन है। आपके लास्ट ईयर को राजस्थान के एग्जामिनेशन हुई चाहे पटवारी की हो, पुलिस की हो, उन सभी प्रश्नों का कलेक्शन दिया गया है इसमें। इसके जो लेखक है सुधेंद्र शर्मा और रामजीलाल यादव हैं। अब हम आते हैं आगे, अब हम आते हैं सीधा इंडेक्स पे। तो अगर आपको इंडेक्स दिख रही है तो यहाँ पे दिख रहा होगा कि सबसे पहले इन्होंने यूनिट वाइज बांटा है। सबसे पहले तो बुक को यूनिट में, यूनिट फर्स्ट में इन्होंने डाला है राजस्थान का भूगोल, इतिहास, कला और संस्कृति, यानी राजस्थान का, राजस्थान की जियोग्राफी, आपके आगे आएगी history and art and culture. सबसे ज़्यादा आपको जो पढ़ना है वो आर्ट एंड कल्चर पे ध्यान देना है, क्योंकि R S M S S भी आर्ट एंड कल्चर से काफ़ी सारे प्रश्न पूछती है। तो आप आर्ट एंड कल्चर के छः सात टॉपिक है उसको अच्छे से कवर कर लोगे तो भी आप राजस्थान जीके में काफ़ी सारे क्वेश्चन सही कर सकते हैं। तो अपना जो आप जब आप बनाओ ना कि आपको किस तरह पढ़ना है, तो सबसे पहले मेरा, मेरी सलाह आपको यही रहेगी कि आपको आर्ट एंड कल्चर सबसे पहले जो है कंप्लीट करना चाहिए, उसके बाद आप दूसरे टॉपिक्स पढ़ो, क्योंकि art and culture R S M S S भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछती है इस टॉपिक से। अब हम आते हैं फिजिकल कंडीशन, जैसे यहाँ पे राजस्थान का भूगोल और अर्थव्यवस्था है, ठीक है। इसके बाद फर्स्ट चैप्टर राजस्थान की भौतिक दशाएं यानी फिजिकल कंडीशंस ऑफ राजस्थान। तो यहाँ पे इन्होंने सीधा सीधा एमसीक्यूज दे रखे हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको ती-, दो तीन पेज की थ्योरी भी मिल जाएगी, ठीक है, थ्योरी भी मिलेगी दो तीन पेज की, उसके बाद एमसीक्यूज स्टार्ट है। फिर आपका आता है drainage system, climate, soils, natural vegetation, wild life and their conservation, desertification, agriculture वगैरह सारे चैप्टर्स हैं। और ये आपके टोटल 16 चैप्टर हैं जियोग्राफी में, जिसमें राजस्थान की पॉपुलेशन 2011 की भी इंक्लूड की गई है। इसके बाद हम आते हैं राजस्थान की हिस्ट्री में। Then you can see here important sources of Rajasthan history, जो राजस्थान के इतिहास के महत्वपूर्ण स्रोत हैं, कहाँ कहाँ से जो अभिलेख हैं आपके, ठीक है, अभिलेख हो गए, शिलालेख हो गए, इन सब के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। मेजर प्री हिस्टोरिक सिविलाइजेशन आपकी हो गई, जैसे राजस्थान में जो जो सिविलाइजेशन हुई है, ठीक है, आहड़ सभ्यता हो गई हमारी, आपको ये पढ़ना पड़ेगा। टोंक में जो रेड थी, रेड सभ्यता हो गई, गणेश्वर सभ्यता हो गई, ठीक है, ये सब चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेंगी। इसके बाद हो गई राजस्थान की डायनेस्टीज़ जो हैं आपकी, मेवाड़ राजवंश हो गया, मेवाड़ डायनेस्टी हो गई आपकी, जयपुर जो मारवाड़ डायनेस्टी हो गई जोधपुर वाली, <clears throat> उसके बाद जयपुर में जो कछवाहा राजवंश रहा है, फिर ये आपके भरतपुर में जाट राजवंश, भरतपुर में जो आपके जाट राजवंश रहा है। और उसके बाद आपको यहाँ पे पढ़ना है स्थापत्य कला यानी architecture of Raj, architecture in Rajasthan. इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा राजस्थान में कौन से मंदिर किस शैली के हैं, जो दुर्ग बने वो किस शैली के हैं, गिरी दुर्ग है, धानवन दुर्ग है, ये सब चीज़ें पढ़नी है। देन आपको पढ़ना है राजस्थान की रियासतें एवं ब्रिटिश संधियाँ, तो जितने भी ब्रिटिश ट्रीटीज़ हुई हैं वो सारी पढ़नी है आपको।
और जैसे राजस्थान में जो आंदोलन हुआ था तो उसमें जो प्रमुख कैरेक्टर्स थे वो सारे पढ़ लेना, ठीक है। आउवा के ठाकुर थे, खुशहाल सिंह, इन सब के क्वेश्चंस पूछते हैं। कृषक एवं जनजातीय आंदोलन, देखिए किसान आंदोलन तो बहुत ही फेमस है। अभी रिसेंट एग्जामिनेशन में किसान आंदोलन का जो टॉपिक है वो काफ़ी, मतलब आप कह सकते हैं इंपॉर्टेंट हो गया है। काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछते हैं, सीधे सीधे बैंकिंग किसान आंदोलन से किसी का नाम दे देंगे और बता पूछेंगे कि बताइए ये जो इंसान है वो किस किसान आंदोलन से संबंधित है, ठीक है। या प्रजामंडल आंदोलन, ज़्यादा आपको फोकस करना है किसान और जनजातीय आंदोलन पे। प्रजामंडल भी पढ़ना ही पड़ेगा वैसे तो, पर ज़्यादा फोकस आपको इन दोनों पे करना है, इनको अच्छे से कवर करना है। एकीकरण सदाबहार टॉपिक है, एक न एक क्वेश्चन आ ही जाता है हमेशा। तो इंटीग्रेशन ऑफ राजस्थान तो आप सारे पढ़ लेना, कितने संभाग है अपने टोटल राजस्थान में, किसने हटाया संभागों को, किसने वापस इसको रीइंस्टेट किया, कब कौन सा जो है एरिया जो मर्ज हुआ, ठीक है, वो सातों चरण देख लेना आप। उसके बाद आपकी पर्सनैलिटीज़ ऑफ राजस्थान में आपको ज़्यादातर करंट अफेयर से कवर करना है। तो पर्सनैलिटीज़ ऑफ राजस्थान में कोशिश कीजिएगा कि आप करंट के पर्सनैलिटी ज़्यादा देखें। इसमें ज़्यादातर प्रश्न ऐसे पूछे जाते हैं कि बताइए ये इंसान है, ये राजस्थान से संबंधित है, तो बताओ इनको कौन सा पुरस्कार मिला, या फिर राजस्थान में कोई नेम दे देंगे, बताइए इनको कौन सा अवार्ड मिला। इस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं। नेम पूछ सकते हैं, उनका अवार्ड पूछ सकते हैं, या ये पूछ सकते हैं उन्होंने किस क्षेत्र में कार्य किया, ये भी पूछ सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ आप, मैं कहूँगा सरकार की सूजस मैगजीन आती है, मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे वो अपलोड कर दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना। और राजस्थान गवर्नमेंट की जो भी इंपॉर्टेंट स्कीम्स है, राजस्थान गवर्नमेंट की जो भी इंपॉर्टेंट पर्सनस है, पर्सनैलिटीज़ है, प्रमुख प्रमुख व्यक्तित्व, वो आप उस सूजस मैगजीन से पढ़ सकते हैं। या फिर अगर आपको परचेस करनी है तो मूमल की आती है, मूमल की आप छः महीने की भी आती है और साल भर वाली भी मैगजीन आती है करंट अफेयर्स की, और पर मंथ वाली भी मैगजीन भी आती है मूमल की, वो भी पढ़ सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छी आती है। अब हम आते हैं राजस्थान के सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक में कहूँगा राजस्थान की कला और संस्कृति। इससे जो है ये ऐसा टॉपिक है जिसमें जिसको जिसका बहुत ही ज़्यादा वेटेज होता है। आप किसी भी एग्जाम को उठा के देख लीजिए, इसमें से आपको भर भर के क्वेश्चन मिलेंगे। और इसमें भी सबसे इम्पोर्टेंट जो है आपके लोक देवता और लोक देवियाँ, इनसे प्रश्न जरूर आते हैं। देखो संत संप्रदाय, संत, लोक देवता, लोक देवियाँ, ये पहला चैप्टर है, कम से कम इसको तो आपको घोट के पी के जाना है। हाँ, इसको इसमें से प्रश्न आने की संभावना 200% है, आएंगे ही आएंगे, इनसे इनसे बाहर नहीं जाता। मतलब ये टॉपिक ऐसे हैं जिसको आप कह सकते हैं सदाबहार टॉपिक है। किसी भी एग्जाम को उठा के देख लो राजस्थान की, खासकर R S M S S B की जो एग्जामिनेशन होती है वहाँ पे ये टॉपिक पूछे जाते हैं। अब हम देख लेते हैं इसमें क्या क्या पढ़ना है आपको। लोक देवता, ठीक है, पांच पीर हो गए, इसके अलावा भी अब आजकल तो क्या है ऐसे ऐसे नेम्स ऐसे ऐसे लोक देवता पूछ लेते हैं जो इतने कॉमन नहीं है, ठीक है, इतने ज़्यादा, जैसे पांच पीर है उनके बारे में सब पढ़ के जाते हैं। आपके तेजा जी पाबू जी हो गए, अब तेजा जी पांच पीर नहीं है पर जो अलग है आपके हड़बू जी हो गए, पाबू जी हो गए, रामदेव जी हो गए, ठीक है, मे, मेहा जी हो गए, ये सब पढ़ते हैं इनके बारे में। लेकिन जैसे आपको इल्लो जी हो गया, ठीक है, और मल्लीनाथ जी हो गए, ये थोड़े ऐसे हैं जो हम इतना नहीं पढ़ते हैं, तो इनसे क्वेश्चन बनने लगे आजकल। तो कल्ला जी राठौड़ है, उनके बारे में पूछ सकते हैं, चार हाथ वाले देवता बोलते हैं उनको। ऐसे प्रश्नों की प्रिपरेशन कर लेना। और प्रमुख संत धार्मिक संप्रदाय में ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं कि भाई बताओ दादू पंथ है, उनकी उनका जो प्रमुख पीठ है वो कहाँ पे है, ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं, ठीक है, कौन से एरिया में, ज़्यादातर ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, या इस पंथ की स्थापना किसने करी, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वो आप सब देख लेना इसमें। और इन्होंने काफ़ी अच्छे क्वेश्चन दे रखे हैं इसमें। तो इस तरह ये कला संस्कृति आपकी पूरी हो जाती है। और ये आप ये पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहाँ से आप देख लेना। अब हम आते हैं आगे, मेले और त्यौहार आपको पढ़ने हैं, कौन सा मेला कब आता है और त्यौहार कौन सा कब आता है। गोगा नवमी, गोगा नवमी का क्वेश्चन तो कितनी बार पूछा गया है, ठीक है, भाद्रपद कृष्ण नाइन को, भाद्रपद कृष्ण नवमी को गोगा नवमी मनाई जाती है, तो ये ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं डायरेक्टली। और इसके अलावा अब हम आते हैं सीधा सामान्य विज्ञान में, जिसमें पहला है फिजिक्स। फिजिक्स से इतने क्वेश्चन नहीं आते दोस्तों, तो फिजिक्स को अगर आपको साइंस अच्छी नहीं लगती, अगर आपको साइंस में पढ़ने में बहुत प्रॉब्लम होती है, तो तीन महीने में आप एक काम कर सकते हो, फिजिक्स आप कम पढ़ो, एक बार सरसरी निगाह से देख लो, दो तीन दिन पढ़ लो, क्योंकि फिजिक्स में आपको बहुत समय लग जाएगा। फिजिक्स काफ़ी बड़ा टॉपिक है, देखो यहाँ पे दस टॉपिक है, इन दस को पढ़ने में आपको दस दिन लग जाएंगे, इतना समय आपके पास है नहीं। तो मैं आपको एक चीज़ बताऊँगा, अगर आपको लिमिटेड चीज़ें पढ़नी है ना तो फिजिक्स आप छोड़ दो, फिर आपको कुछ तो छोड़ना ही पड़ेगा कोर्स कवर करने के लिए। फिजिक्स छोड़ दो, बिल्कुल बिल्कुल छोड़ दो। फिर अगर आपको पास टाइम नहीं है तो बिल्कुल छोड़ दो, आप केमिस्ट्री पढ़ो, क्योंकि केमिस्ट्री में से हर बार क्वेश्चन आता है। और केमिस्ट्री में से भी कौन सा पढ़ना है बताता हूँ मैं आपको। यहाँ पे एक टॉपिक है दैनिक जीवन में रसायन, है ना, ये आपको बिल्कुल अच्छे से याद होना चाहिए, कौन सा केमिकल कंपोनेंट कहाँ काम आता है। और सीधा सीधा पूछ लेते भाई खाने के सोडे का फॉर्मूला बताओ, आ, आपके नहाने के जो साबुन है साबुन का फॉर्मूला बता दो, जिप्सम का फॉर्मूला बता दो, नमक का फॉर्मूला, नमक का तो बहुत ईजी होता नहीं आता, भुजे हुए चूने का बता दो, और या फिर आपको बता देंगे जो आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है पीओपी, उसका फॉर्मूला बता दो। इस तरह के फॉर्मूलेस पूछते हैं, काफ़ी ज़्यादा पूछते हैं और हर बार पूछते हैं, ठीक है। तो ये टॉपिक आपके रटा होना चाहिए, कम से कम नवा टॉपिक तो पढ़ के जाओ। अगर आप साइंस कम पढ़ के जा रहे हो तो एक तो केमिस्ट्री में केमिकल जो यूज़ करते हैं हम डेली लाइफ में, ये आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। और जीव विज्ञान में भाई कुछ पढ़ो या मत पढ़ो, लेकिन मानव रोग जरूर पढ़ के जाना, ठीक है। मानव रोग है ना, उससे एक ना एक प्रश्न बनता ही बनता है कि बताइए टाइफाइड होता है, टाइफाइड किससे हो जाता है, इस तरह के क्वेश्चन पूछ लेंगे। विषाणु जनित रोग कौन से हैं, निम्नलिखित में से बताइए विषाणु जनित रोग कौन सा है, चार ऑप्शन दे देंगे। बैक्टीरिया से होने वाला रोग बताइए, चार ऑप्शन दे देंगे। इस तरह के ऑप्शन बनाते हैं। तो आपको मानव रोग तो रट के जाना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब हम आते हैं नीचे, इन्होंने एक एडिशनल दे रखा है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा, ये काफ़ी अच्छा इन्होंने बताया कि राजस्थान में जो है साइंस और टेक्नोलॉजी में राजस्थान कहाँ अभी प्रगति कर रहा है, कौन कौन से अभी हमारे पास विभाग है, कौन कौन सी परियोजना है, वो सारा इन्होंने कलेक्शन एक साथ दे दिया, वो जो काफ़ी अच्छी बात है। और अदर बुक्स में ये इस तरह अरेंज नहीं किया, मिल तो सारा जाएगा कंटेंट आपको, पर अरेंजमेंट इन्होंने अच्छा किया, थोड़ा सा मुझे अच्छा लगा इनका। अब हम नीचे आते हैं, ये मैथमेटिक्स आप देख लेना, मैथमेटिक्स ये पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा टेलीग्राम पे, आप खुद चेक कर लेना। स्टेटमेंट अजम्पशन हो गया, स्टेटमेंट आर्गुमेंट हो गया, फिर statement conclusion, statement and course of action. इसके बाद डिसीजन मेकिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग, इसमें आपको इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी है बताइए, आयतों की संख्या कितनी है, इस तरह के प्रश्न पूछेंगे। पजल्स में सिलोजिज्म आपने देखा होगा कि कुछ पेंसिल किताबें हैं, कुछ किताबें चेयर्स हैं, तो बताइए कि चेयर्स किताबें हैं नहीं, इस तरह के आपके स्टेटमेंट्स आते हैं, तो आप देख लेना उसमें। श्रृंखला सीरीज हो गई, ब्लड रिलेशन हो गया, वेन डायग्राम डिफरेंसेस। इसके बाद आता है number theory, simplification, decimal fraction, LCM and HCF, indices, squares and square root, cube and cube root, order of magnitude. उसके बाद आपका आता है डेटा इंटरप्रिटेशन, जिसमें data sufficiency, data interpretation by figures, और ये आपका पूरा सिलेबस इंडेक्स खत्म। अब आ जाते हैं हम किस तरह दे रखा है, चैप्टर्स दिखा देता हूँ आपको। ये पहला चैप्टर स्टार्ट हो गया, राजस्थान की भौतिक दशाएं, और यूनिट है राजस्थान का भूगोल एवं अर्थव्यवस्था, और इसको इंग्लिश में आप इस तरह पढ़ सकते हैं, फिजिकल कंडीशंस ऑफ राजस्थान, देख सकते हैं इंग्लिश में लिख रखी है। अब हम आते हैं लोकेशन, लोकेशन एक्सटेंशन, स्थिति और विस्तार क्या है राजस्थान का। तो देखो इन्होंने तीन पेज की पूरी इन्होंने वन टू एंड थ्री, तो थ्री पेजेस में इन्होंने थ्योरी दे रखी है। उसके बाद सीधा प्रश्न स्टार्ट हो गए। अब मुझे हर बार हर किताब में मैं किसी में भी मतलब पाँच मिनट भी पढ़ता हूँ, मुझे एरर दिखी जाती है। देखो तो इसको मैंने बस मात्र पाँच मिनट पढ़ा, उसी में मैंने इसमें एरर बता दी। इसमें मिसप्रिंट होता है एक्चुअली, एरर तो क्या बोलेंगे उसको। राजस्थान के पूर्वतम एवं पश्चिमतम गांवों का समूह है, मतलब ये बेसिकली पूछ रहा है राजस्थान का जो पूर्व वाला गांव है, जो सबसे छोर पे है पूर्व में, और राजस्थान के जो पश्चिम में सबसे छोर पे गांव है वो कौन सा है, ये बेसिकली ये पूछ रहे हैं। तो आपको पता है कि सिलान है जो आपका पूर्वतम गांव है, और ये करटा नहीं होता, कटरा होता है। ए ऑप्शन सही है, ऑप्शन is right, but ये मिसप्रिंट है, करटा नहीं होता भाई, कटरा होता है ना, कटरा गांव है जैसलमेर में। तो ये मिसप्रिंट जो करते हैं ना, ये मुझे बड़ा बेकार लगता है। आप इतनी अच्छी किताब छाप रहे हैं, फिर आप मिसप्रिंट के चक्कर में उस किताब की ऑथेंटिसिटी जो होती है वो कम कर देते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर कोई नया बच्चा आए और उसने गलत पढ़ लिया, उसके दिमाग में गलत चीज़ आ गई ना, तो फिर उसके साथ दिक्कत हो जाएगी, इसको भूलना मुश्किल हो जाता है ना फिर।
इसको पहले भुलाओ गलत चीज़ को, और कल को एग्ज़ाम में आ जाए तो वो प्रॉब्लम हो जाती है। तो मैं जितने भी राइटर्स हैं उनसे एक ही मतलब मेरी रिक्वेस्ट है, एक बार ढंग से प्रूफ रीडिंग करा लिया कीजिए प्लीज़। आप इतनी अच्छी किताब छाप रहे हैं, प्रूफ रीडिंग मतलब कम से कम मिस्टेक्स, ऐसी मिस्टेक्स तो ना हो यार कम से कम, ठीक है। तो क्या है, अगर आप अच्छे से करा लो ना तो फिर उस किताब की इमेज अच्छी हो जाती है, फिर कम से कम विश्वास से पढ़ सकते हैं कि एरर नहीं मिलेगी, वो विश्वास ही नहीं पैदा होता। थ्योरी इसमें अच्छी है, थ्योरी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपने थ्योरी पहले से पढ़ रखी है ना तो ये किताब आप ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें थ्योरी भी अच्छे से दे रखी है और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस तो कर ही सकते हो आप। बाकी मैंने आपको एक लक्ष्य की बुक बताई थी, उससे ऊपर मार्केट में कोई बुक नहीं है राजस्थान में, आप कहीं भी चले जाना, आप बता देना उससे अच्छी बुक हो तो कोई, मुझे तो उससे अच्छी बुक कोई लगती नहीं है। आपको अगर कोई और पब्लिकेशन अच्छा लगे तो वो कर सकते हैं, क्योंकि इसमें एरर्स नहीं है भाई। लक्ष्य की किताब में मैंने एक चीज़ देखी है, रेयर ही शायद ही कभी कोई एरर दिखे, लक्ष्य की बुक्स की ये खासियत है। तो मैं इसलिए लक्ष्य ज़्यादा प्रेफर करता हूँ किसी भी अन्य किताब से। paper 1 अगर लक्ष्य वाले छापते ना तो मैं 100% उसको ख़रीदता, लेकिन वो उन्होंने प्रिंट ही नहीं किया तो फिर कैसे ख़रीदे। तो सिखवाल उससे अच्छा ऑप्शन, फिर मुझे इससे अच्छा ऑप्शन, क्योंकि मुझे थ्योरी पढ़नी थी यार, मेरे पास कोई थ्योरी अच्छी बुक नहीं थी, मेरे पास प्रैक्टिस बुक ऑलरेडी थी, इसलिए मैंने इसको परचेस कर लिया। अब कई बच्चे बार बार कमेंट में सेम क्वेश्चन पूछते हैं, तो प्लीज़ यार ऐसा मत करा करो, वीडियो पूरी देखा करो। आधी वीडियो देख के मैं सारे आपके सवालों के जवाब एक पूरी एक ही वीडियो में देने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों मैं सबके कमेंट पे रिप्लाई करने की भी कोशिश करता हूँ। आप समझिए कितना मुश्किल काम है मेरे लिए। आपके एक दिन के कमेंट्स रिप्लाई करने में मेरे 2 से 2.5 घंटे जाते हैं और वो 2 से 2.5 घंटे मेरे वेस्ट ही होते हैं, आपको पता है, ठीक है। पर फिर भी मैं आपके लिए 2 से 2.5 घंटे निकालता हूँ, ठीक है। आप किसी भी अदर यूट्यूब चैनल पे ऐसा होना तो बता देना मुझे, पर मैं फिर भी सोचता हूँ कि आपका, आप बहुत, मतलब आपने अगर मुझसे कुछ पूछा है तो यार आप बहुत परेशानी में होंगे, आप, आपको तो मुझे मेरा मतलब मैं कहता हूँ मेरा फ़र्ज़ बनता है कि आपको बताऊँ। तो सो ये इसका रिव्यू है और ये इसका लास्ट पेज है। ये इसकी पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम पे आपको दे दूँगा। इसके बाद मैं बस नाइन टू ट्वेल्थ की जो 4 बुक्स हैं आपके राजस्थान बोर्ड की, उनका रिव्यू करने की ट्राई करूँगा। मैं कोशिश करूँगा कि 1-2 दिन में वो सारी वीडियोस आपको दे दूँ। अ, उसके बाद मैं अभी पैडागोजी के नोट्स बना रहा हूँ, वो, वो भी आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा दूँगा, ठीक है। उसमें थोड़ा समय लगेगा दोस्तों, क्योंकि पैडागोजी के नोट्स थोड़े बड़े हैं तो उसमें थोड़ा टाइम लगेगा। डी बी एम एस के मेरे ऑलमोस्ट तैयार है, तो वो या तो मैं ऑनलाइन डायरेक्टली आपको पढ़ा दूंगा या मैं डायरेक्टली उस पर, अ, टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगा। तो इसी के साथ अगर आपको कुछ और वीडियोस चाहिए तो बता देना, किसी और टॉपिक से रिलेटेड, पर, अ, कम से कम पूरी वीडियो देखें तो कमेंट करें तो अच्छा है, क्योंकि मैं ऑलरेडी बहुत सी चीज़ें कवर कर चुका होता हूँ। आप सेम चीज़ पूछते हो तो आपका भी समय वेस्ट होता है और मेरा भी। तो नेक्स्ट वीडियो तक मिलते हैं, धन्यवाद।